आज मैं बड़ा खुश हूं क्योंकि आज मेरे पास एक ऐसा प्रोडक्ट आ गया है दोस्तों जिसका आप लोग बहुत दिनों से इंतजार भी कर रहे थे, बहुत कमेंट भी कर रहे थे और मैं भी काफी पहले इसको ऑर्डर देके बैठा हुआ था, लेकिन आने में काफी टाइम लगा दिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं क्रेओ की और क्रेओ की बात मैं बार बार कहता हूं जब भी इस कंपनी के उल्लेख आता है कि ये one of the most innovative company है। 2023 की बहुत ज्यादा पुरानी नहीं है, नई कंपनी है और लेकिन एक से एक जो है बढ़िया बढ़िया इनोवेशन के साथ आ रही है। आज ही उसी सिलसिले में एक और चार चाँद है। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि इस एपिसोड में और आगे बढ़े, नीचे जो भरोसे वाला बटन है दोस्तों, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो इस तरीके के वीडियो बनाने में जो कि न्यूट्रल, अनबायस्ड, बेबाक होती हैं, उन्हें बनाने के लिए ताकत देती है, Amazon से प्रोडक्ट मंगाने की ताकत देती है और कंपनीज के बड़े बड़े ल्यूक्रेटिव ऑफर से हमें दूर भी रखती है। That's being said, चलिए आज बात करते हैं क्रियो के ग्रिफिन की बात TECH BOX HINDI के साथ। अच्छा दोस्तों, इससे पहले कि हम इस एपिसोड को और ज्यादा फर्दर प्रोसीड करें, जो हमने वॉर शुरू किया था, जो हमने सेटअप का महासंग्राम यहाँ शुरू किया था, वो जो है जारी है। सेटअप के लिए सबमिशन ओपन है और मात्र चार दिन बचे हैं, ज्यादा देर मत करना, जल्दी से भेजो। हमारे Instagram handle at the rate tech box Hindi official में आपके नए वाले सेटअप कोई भी आपने बनाया है, हमारे एडवाइस से कोई भी प्रोडक्ट लिया है, अपने सेटअप में जोड़ा है, जल्दी से भेजो। हम उसे वोटिंग पे लगाएंगे, यूट्यूब में लगाएंगे, इंस्टा में लगाएंगे। जिसके सेटअप को सबसे ज्यादा प्यार मिलेगा उससे पूछो क्या मिल जाएगा हमारी तरफ से, एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। सो भाई लोग, ऐसा कुछ बॉक्स पैकेजिंग आपको देखने को मिलेगा। ग्रिफिन यहाँ पे बड़ा बड़ा करके लिखा हुआ है और जो इंपॉर्टेंट चीज है वो देखो, 400 दिन की जो वारंटी है वो इस mouse के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। कुछ हाईलाइटेड फीचर्स और साथ ही graphical depiction of the mouse. अगर साइड में देखें तो यहाँ पे जो है आपको ब्रांडिंग देखने को मिलती है, पीछे देखें तो यहाँ पे कुछ हाईलाइटेड फीचर्स आपको देखने को मिलता है। रुका जाता है क्या? नहीं ना। तो चलिए जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। वैसे इतनी स्लीक mouse की पैकेजिंग जो है बहुत कम देखने को मिलता है। Let's open it up. This is the look you gonna get when this mouse comes to your home. अब ऐसा पैकेजिंग हो तो किसका मन ना ललचाए। यहाँ पे जो है आपको साफ साफ लिखा हुआ है, क्यूआर कोड वगैरह दे दिया गया है। यहाँ पे असिस्टेंस के लिए नंबर वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे सबसे पहले जो हमको डॉक्यूमेंटेशन में दिखता है स्विच अप योर ग्रिप नाम से, यहाँ पे आपको पिक्टोरियल डिपिक्शन के साथ जो यूजर मैनुअल है वो देखने को मिलता है विथ अ स्पेशल साइन। यहाँ पे आपको जो है स्पेशल साइन देखने को मिल रहा है, जो सीईओ है, फाउंडर है उनका। तो ओवरऑल जो है एक अच्छी पैकेजिंग आपको देखने को मिलती है। रखते हैं इसको साइड में। अगली चीज जो जनरली क्रेओ के बॉक्स में हमें देखने को मिलता है वो है स्टिकर्स। ब्लैक और व्हाइट में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये स्टिकर्स जो है अच्छे हैं, रख देते हैं इसको साइड में। अब आते हैं असली मुद्दे पे। ये बने हैं आपके लिए कंपार्टमेंट। एक में आपको mouse देखने को मिलता है और दो अलग यहाँ पे आपको grips देखने को मिलता है। एक ग्रिप जो है यहाँ पे आपको लगा हुआ देखने को मिल रहा है। साथ ही सबसे पहले इनको निकाल लेते हैं। ये है आपका mouse और इस mouse के ऊपर I guess travel वाला जो ग्रिप है वो लगा हुआ है। इसको रखते हैं साइड में और आते हैं बाद में। सबसे पहले देखते हैं और क्या देखने को मिलता है। यहाँ पे एक पहला ग्रिप हमें देखने को मिलता है, पॉलीकार्बोनेट के ऊपर है और ये जो है आपको यहाँ पे स्विच भी लगा हुआ देखने को मिल रहा है। ये जो स्विच है काफी टैक्टाइल है और साथ ही यहाँ पर पीछे जो है आपको पीटीएफई का फीट एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है। सेम चीज जो है आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। ये जो है एर्गोनॉमिक वाला है, यहाँ पे थंब रेस्ट वगैरह के लिए आपको सपोर्ट देखने को मिलता है और साथ ही यहाँ पे आपके रिंग फिंगर या फिर लिटिल फिंगर को रेस्ट करने के लिए ग्रूव बना हुआ है। ओवरऑल इसका साइज जो है थोड़ा सा बल्कियर है, तो एर्गोनॉमिकली बहुत सही होने वाला है। इतने बड़े पाम साइज, बहुत कम लोगों का इतना बड़ा पाम साइज होता है, मेरा जितना है, तो इतने बड़े पाम साइज के लिए भी ये बहुत सही है। छोटे से छोटे पाम साइज से लेके बड़े से बड़े पाम साइज को अच्छे से अकोमोडेट करने वाला है। सेम चीज यहाँ पे भी वही कहानी है। अच्छा खासा आपको पीटीएफई का जो है एक्स्ट्रा फीट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और एक चीज आपने देखा, यहाँ पे देखिए आपको कितना बढ़िया क्लिप्स लगे हुए हैं जो कि mouse में एकदम इजीली बैठने वाला है। चलिए सबसे पहले मुझे ये ज्यादा अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा इस mouse को जो है हम लगा के देखते हैं। सो, दोस्तों इस तरीके से जो है इसका एक ग्रिप निकल आता है ऐसे, और अगला ग्रिप जो है इस तरीके से बड़े ही आराम से ऐसे ये लग जाता है। ये आपका जो ग्रिप है लग गया और mouse आपका दूसरा ही तैयार हो गया। <laughs> यानी कि सबसे मजेदार बात यह है कि एक mouse खरीदो और तीन तीन चार चार mouse के जो है मजे लो। ये देखिए ऐसा कुछ आपको पीछे देखने को मिल जाएगा, ऐसा कुछ इस तरीके मिल जाएगा और हाथ में क्या ही आराम है, बहुत ही बढ़िया जो है आपको यहाँ पे फील मिलने वाला है। तो ओवरऑल इतने बढ़िया mouse का इस तरीके से रिव्यू करने में ना मुझे मजा आएगा ना आपको देखते हुए मजा आएगा। तो चलिए करते हैं टीबीएच के स्टैंडर्ड के हिसाब से बढ़िया बढ़िया बी रोल शॉट्स के साथ एक मजेदार रिव्यू की इनिशिएशन। अब बारी है दोस्तों ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की। ये ओवरऑल जो mouse है आपने देख लिया, बहुत प्रीमियम है, हाथ में बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर मैं इसी वक्त ये mouse उठाकर आपके हाथ में रख दूं, आपके सेटअप में रख दूं, तो कितने साल ये चलेगा? सबसे पहले बात करेंगे ओवरऑल मटेरियल जो है आपको यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट मटेरियल देखने को मिलेगा, जितने भी आप शेल्स देख रहे हो। जो mouse है वो पीवीसी प्लास्टिक से बना हुआ है। और साथ ही अगर इनके वेट की बात कर ले तो जो इसका मेन बॉडी है जिसके ऊपर शेल लगने वाला है उसका जो वेट है वो 69 ग्राम्स ओनली रहने वाला है, जो कि फैंटास्टिक है, जो कि बहुत अच्छा है। और अगर बात करें इसके ऊपर क्या क्या शेल लग जाएंगे तो तीन तरह के शेल आपको इसके ऊपर लगने वाले दिख जाते हैं। सबसे पहला जो शेल है वो ट्रैवल ग्रिप है, यानी कि यहाँ पर जब आप इस शेल को लगाते हो इसके ऊपर तो यहाँ पर जो है ये mouse बन जाता है एक बहुत ही कन्वीनियंट छोटा सा हैंडी सा mouse. और यहाँ पर ये एक ऐसा पहला mouse बन जाता है इस पूरे बजट सेगमेंट में, इवन इससे ज्यादा में भी, जो हर तरह के पाम साइज को एकोमोडेट करने वाला है। छोटा पाम साइज हो, बड़ा पाम साइज हो, मीडियम पाम साइज हो, हर तरह का जो एकोमोडेशन है इजीली लेगा। छोटे वाले शेल का जो वेट है वो 17 ग्राम के आसपास रहता है। इसको आपने डाल लिया तो यहाँ पर ये जो mouse बन गया आपके ट्रैवल के लिए कन्वीनियंट mouse बन गया। इसके बाद आ जाता है एक गेमिंग ग्रिप। जितने भी एफपीएस मेरे भाई लोग हैं उनके लिए यहाँ पे गेमिंग ग्रिप मिल जाता है। इस शेल का जो वजन है वो 27 ग्राम के आसपास रह जाता है और इसको जब लगा डालते हो तो यहाँ पर आपको क्लॉ ग्रिप पकड़ने में और साथ ही mouse का ओवरऑल ग्रिप एक अलग ही बन जाता है, पूरा लंबा सा mouse बन जाता है और बहुत ही एर्गोनॉमिक हो जाता है गेमिंग के लिए। और last but definitely not least एक शेल और आपको मिलता है। अब ये मेरा फेवरेट है, मैं क्रिएटर हूँ, कभी कभार गेम खेल लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो आपका लास्ट वाला शेल है 27 ग्राम के साथ आता है ये वाला भी, और इस पर जो है थंब ग्रिप, आपका रिंग फिंगर, आपका लिटिल फिंगर सब बढ़िया रेस्ट हो जाता है। और अच्छी बात यह है कि अगर आप कोई ऐसा ट्रिपल ए गेम खेल रहे हो जिसमें स्नाइपर वगैरह है, प्रिसीजन चाहिए, तो ये वाला जो शेल है काफी काम आने वाला है। इसीलिए इस शेल का नाम ही इन्होंने रखा है एर्गोनॉमिक या प्रिसीजन सेल। तो ओवरऑल ये जो ग्रिप्स है अलग अलग जो आपको मिल रहे हैं काफी बेहतरीन लगा मुझे, एक्चुअली प्रैक्टिकल लगा। अब बात करते हैं एस्थेटिक्स की, कैसा आपको लुक मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हो बड़ा ही खूबसूरत mouse है। सामने की तरफ आपको लाइटिंग देखने को मिलता है, अपर स्पेक्ट्रा RGB कह रहे हैं, और काफी ज्यादा वाइब्रेंट है, काफी अच्छे यहाँ पे आपको लाइटिंग मोड्स भी देखने को मिल जाएगा, जिसकी बात हम आगे चल के करेंगे। और साथ ही क्या स्क्रॉल व्हील पे भी आपको लाइटिंग देखने को मिलेगा, ये डीपीआई के साथ चेंज होता है और साथ ही लोगो पर भी आपकी लाइटिंग होगी। और अगर बात करें दोस्तों इस mouse के दूसरे फैक्टर्स की, तो यहाँ पर आपको जो नीचे फीट देखने को मिल रहा है वो भी बढ़िया देखने को मिल रहा है। पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन पीटीएफई के फीट बेहतरीन वाले देखने को मिल रहा है। अब ये जो पीटीएफई के फीट है बॉडी में तो आपके लगे हुए हैं, साथ ही जो आपका प्रिसीजन वाला ग्रिप है और साथ ही जो गेमिंग वाला ग्रिप है उसमें आपको एक्स्ट्रा आपको पीटीएफई फीट का कवरेज देखने को मिल रहा है। ये बहुत अच्छी चीज है। ये तो हो गई mouse के सारे बिल्ड क्वालिटी, एर्गोनॉमिक्स और एस्थेटिक्स की बात। अब करेंगे इसके हार्डवेयर की बात, जो कि एक्चुअली सबसे ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो स्विच सिस्टम से शुरू करते हैं। आपको यहाँ पे huano के स्विच सिस्टम देखने को मिल रहा है, मतलब ये कि आपको यहाँ पर ये mouse जो है 20 टू 30 मिलियन की स्ट्रोक्स इजीली देने वाला है। वैसे अगर बात करें ग्रिफिन के Sensor जो कि 3327 है, उसके ऊपर क्या पैरामीटर्स वगैरह देखने को मिलता है। देखो 3327 लगा है तो आईपीएस जो है आपको 220 का देखने को मिलेगा, एक्सीलरेशन 30G का देखने को मिलेगा, एफपीएस जो है 6200 का देखने को मिलेगा, डीपीआई जो है आपको बाय डिफॉल्ट जब ये mouse आप खरीद के लाओगे तो 1200 से 12000 का देखने को मिलेगा। सॉफ्टवेयर में जाके यहाँ पे इसको टॉगल कर सकते हो, टॉगल करके कितना रेंज ले सकते हो, 200 से लेके 12400 का जो रेंज है आप आराम से ले सकते हो। अब ये हुई vast DPI range. Overall mouse का Sensor जो है वो इतना कैलिबर रखता है कि आपको ये सारे फिगर्स जो है दे पा रहा है। और रह गई बात ट्रैकिंग स्पीड की, हमने मल्टीपल टाइम यहाँ पे ट्रैकिंग स्पीड टेस्ट कर लिया है। जो एवरेज आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो हमने यहाँ पे 786 कांस्टेंट सीपीआई पे टेस्ट कर लिया है, तो यहाँ पर जो हमें लोएस्ट एक्स काउंट देखने को मिल रहा है वो हमें मिल रहा है 45 का, जो हाईएस्ट एक्स काउंट मिल रहा है वो 340 का है। अब ये जो एवरेज है ये हमें बताता है कि Sensor कितना पोटेंशियल रखता है, Sensor कितना इक्वली आपको थ्रू आउट द गेम आपको परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है। एक कांस्टेंट परफॉर्मेंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 3327 से। अब बात करेंगे एक mouse, एक अच्छा mouse लेने जाओगे तो सिर्फ हार्डवेयर में बात नहीं होती, बात होती है सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी आपको कैसा मिलेगा। सबसे अच्छी बात जो कॉस्मिक बाइट के सॉफ्टवेयर से बेटर लगा मुझे कि ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हुए आपको कोई माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं है, एंटीवायरस बंद करने की जरूरत नहीं पड़ती बिल्कुल भी। आपका सॉफ्टवेयर जो है इजीली इंस्टॉल हो जाता है। इंस्टॉल होने के बाद सॉफ्टवेयर जो है बहुत कैलिबर रखता है, बहुत पोटेंशियल सॉफ्टवेयर है। क्यों है? सबसे पहले यहाँ पे आप जो है प्रोफाइल वगैरह सेट कर लोगे। दूसरा आपको एक टैब देखने को मिल जाएगा की कस्टमाइजेशन का। इसके अंदर आप इस mouse के चाहे इसके नीचे का जो बटन है, अगर RGB वाला बटन आपको कस्टमाइज करना है वो तक हो जाएगा। मतलब इसमें जितने बटन है, सातों के सातों बटन जो है आप कस्टमाइज कर लोगे और इवन हर तरीके से कर लोगे, यानी कि मैक्रो वगैरह सेट कर सकते हो आप। बेसिक जो डबल क्लिक ट्रिपल क्लिक का जो फ़ंक्शन है, वो सब भी कर लोगे। साथ ही यहाँ पे फायर क्लिक असाइन कर सकते हो किसी भी बटन को और कुछ एडवांस फ़ंक्शन भी देखने को मिल जाएगा जिसमें आप विंडोज़ वगैरह के शॉर्टकट्स जो है लगा सकते हो। साथ ही अगर परफॉर्मेंस वाले टाइप की बात कर ले, यहाँ पर आप डीपीआई पोलिंग रेट वगैरह टॉगल तो कर ही सकते हो। साथ ही mouse के ओवरऑल स्पीड यानी कि mouse के स्क्रॉल स्पीड हो गया, mouse का मूव स्पीड हो गया, mouse की क्लिक स्पीड हो गया, ये सारी चीज़ें ओवरऑल जो की रिस्पॉन्स है, इसको आप टॉगल कर सकोगे। और अगर बात करें मैक्रोज की, आप मैक्रोज के लिए अलग से टैब देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप मैक्रो बना लो और साथ ही मैक्रो को अप्लाई कर लो की फ़ंक्शन में। तो बहुत ही साफ़ सुथरा नीट एंड क्लीन आपको देखने को मिलेगा। और इससे ज़्यादा फंक्शनलिटी वाला मुझे नहीं लगता एक mouse के अंदर आपको कोई और सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा। और अगर बात कर ले इसकी लाइटिंग की, इसकी रंगीनियों की, जैसे कि मैंने बताया, इसकी लाइटिंग जो है काफ़ी वाइब्रेंट है, काफ़ी ब्राइट है, काफ़ी सैचुरेटेड कलर्स निकल के आते हैं। और साथ ही आप सॉफ्टवेयर में यहाँ पे काफ़ी सारे टॉगल भी कर लोगे। यहाँ पे नीचे आपको बटन तो देखने को मिल ही रहा है लाइटिंग टॉगल करने के लिए, साथ ही सॉफ्टवेयर में भी आप 12 लाइटिंग मोड जो है इसमें टॉगल कर सकते हो। और साथ ही यहाँ पे जो आपको केबल देखने को मिलता है इस mouse का, वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है। जनरली जो होता है कॉस्मिक बाइट इस प्राइस रेंज में आपको Paracord Cable देती है और Paracord Cable जो है काफ़ी लाइट वेट होता है, काफ़ी अच्छा होता है। एक और तरह का केबल आता है जो कि जनरली ग्लोरियस बेचता है और अपने mouse वगैरह में यूज़ भी करता है, वो है एसेंट। वही केबल जो है आपको इसमें भी देखने को मिलेगा। जनरल जो ब्रेडेड केबल है उससे आपको हल्का केबल देखने को मिलेगा और इस केबल के साथ ये mouse जो है बिल्कुल आपके mouse पैड पे ग्लाइड करने वाला है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो है, ये तो अच्छी अच्छी बातें हो गई। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मुझे इस mouse में और बेहतरी की उम्मीद है। हालाँकि ये mouse जो है अपने आप में हंड्रेड एंड टेन परसेंट बहुत अच्छा लगा मुझे, लिटरली जेन्युइनली दिल से कह रहा हूँ। लेकिन कुछ चीज़ें और हैं जो कि और फर्दर बेटर की जा सकती है, जो इस mouse को शायद कंप्लीटनेस की तरफ़ ले जाए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो है एसेंट केबल की जगह हमें यहाँ पे Paracord Cable देखने को मिलता है तो ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि ओवरऑल दोनों ही केबल काफ़ी प्रीमियम है नो डाउट। लेकिन मुझे पर्सनली जो है Paracord Cable ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि वो ज़्यादा लाइटर साइड पे होता है। इनका जो काइमेरा मॉडल है उसमें आपको Paracord Cable के साथ देखने को मिलेगा। यहाँ पे इन्होंने एसेंट केबल यूज़ किया, दोनों ही अच्छा है, लेकिन मेरा जो प्रेफरेंस है वो हमेशा Paracord Cable रहने वाला है। साथ ही अगर बात करें एक और छोटे से नुक्स की, ये मैं नुक्स ही निकाल रहा हूँ, वो है इसमें कलर ऑप्शंस। अगर इसमें एक पिंक भी निकल जाए, एक व्हाइट भी निकल जाए, कोई और कलर भी निकल जाए, तो ये mouse ना काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट हो जाएगा। वैसे इसके स्विच सिस्टम, इसके हार्डवेयर, इसके सेंसर और ओवरऑल एर्गोनॉमिक्स जो है उसमें मुझे कोई कंप्लेन नहीं है। Overall one of the most innovative, most wonderful mouse जो है अंडर 2000 आपको देखने को मिलेगा। सेल में प्राइस 2000 है। आगे देखते हैं ये mouse का प्राइस कहाँ तक जाता है, लेकिन मुझे आशा है कि ये 2500 के ऊपर नहीं जाएगा, इसी के बीच में रहने वाला है। सेल में अभी अगर देख रहे हो और आपको एक mouse की जरूरत है, तुरंत इस mouse को उठा लो, ये मेरी तरफ़ से बिल्कुल रिकमेंडेड होने वाला है। कहाँ से लोगे, हर तरह का लिंक, चाहे ऑफिशियल वेबसाइट का हो चाहे Amazon का हो, आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा हमेशा की तरह। और साथ ही एक बार ले लिया कोई भी mouse, keyboard, headphone, game pad, कुछ भी मेरे एडवाइस पे, तो क्या करना है, अपने सेटअप में जोड़ के पहला पिक जो है आपके भाई को भेज देना है। कहाँ भेजोगे, at the rate tech box Hindi official हमारे इंस्टाग्राम हैंडल है, वहाँ पे भेज दो। हम उस पिक को उठा के डायरेक्ट लगा देंगे वोटिंग पे। जिन भाई के सेटअप को सबसे ज्यादा प्यार मिल जाएगा उन्हें हमारी तरफ़ से मिल जाएगा एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।